Hello friends, welcome to our channel webtech classes. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग एक मल्टीपल bootable pendrive बनाना सीखने वाले हैं। तो चलिए बिना देर किए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। देखिए दोस्तों, हमारे पास एक pendrive है, इसी का हम लोग मल्टी बूट करने वाले हैं। तो जो दोस्त हमारे नहीं जानते कि मल्टीपल bootable pendrive क्या होता है, तो वहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको जानकारी देता हूँ। देखिए दोस्तों, बहुत बार ऐसा होता है कि आपको अपने computer में ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करना होता है। जैसे अभी आप विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ कर रहे होंगे, हो सकता है कोई सेवन यूज़ कर रहे होंगे, कोई टेन यूज़ कर रहा होगा, कोई अलेवन यूज़ कर रहा होगा, कोई उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ कर रहे होंगे, कोई लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ कर रहे होंगे। तो उसको इंस्टॉल करने के लिए आपको एक bootable pendrive की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो उसी को हम लोग यहाँ पर bootable pendrive कहते हैं। लेकिन दोस्तों उसके लिए होता क्या है कि आपको हर बार अलग अलग pendrive बनाना पड़ता है। जैसे विंडोज सेवन का आपने अलग bootable बना रखा है, विंडो एट का अलग बना रखा है, ठीक है। इसी तरह उबंटू का अलग है, लिनक्स का अलग है। तो इस तरह दोस्तों होता क्या कि बहुत सारे pendrive हो जाते हैं, उनको रखना भी बहुत बड़ा झंझट हो जाता है, ठीक है। तो इसके लिए अब मैं आपको लिए क्या लेके आऊँ कि मैं एक ही pendrive में सारे ऑपरेटिंग सिस्टम को यहाँ पर आपको सेव करके दिखाऊंगा, इसका bootable बना के दिखाऊंगा, जिससे मात्र आप सिर्फ एक pendrive की मदद से आपको अपने computer में और कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम को आप इंस्टॉल कर पाएंगे। आप विंडोज सेवन इसी से इंस्टॉल कर लीजिए, विंडो एट कीजिए, विंडो अलेवन कीजिए, उबंटू कीजिए, लिनक्स कीजिए, सारे ऑपरेटिंग सिस्टम एक ही pendrive से आपके इंस्टॉल हो जाएंगे, ठीक है। इसी को हम लोग multi bootable pendrive कहते हैं। तो चलिए सीधे हम लोग चलते हैं computer स्क्रीन पर। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आपको दो बातें जानना बहुत जरूरी है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में मैं आपको बता देता हूँ कि आपको मल्टीपल bootable pendrive बनाने के लिए दो चीज़ों की जरूरत पड़ेगी। एक, आपको जितने भी आपको ऑपरेटिंग सिस्टम आपको यहाँ पर इस pendrive में आपको बूट करवाना है, उन सबका iso image file आपको चाहिए होगा, ठीक है। और सेकंड दोस्तों, आपको एक pendrive चाहिए होगा जो कि कम से कम थर्टी टू जी बी का होना चाहिए, इससे कम आपका नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो कम से कम आप थर्टी टू जी बी की एक pendrive रख लें। अगर आप ज़्यादा ऑपरेटिंग सिस्टम रखेंगे तो कम से कम आपको यहाँ पर सिक्सटी फोर जी बी आपको यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। तो अभी हमारे पास थर्टी टू जी बी की एक pendrive है, तो इसी का मैं multi bootable बना के दिखाऊंगा। तो चलिए सीधे हम लोग कम चलते हैं computer स्क्रीन पर।
तो मल्टीपल bootable pendrive बनाने के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की जरूरत पड़ेगी, जिसके लिए आप गूगल क्रोम ओपन कर लीजिएगा, सर्च बार में टाइप कीजिएगा V E N T O Y, ठीक है, ventoy, और इस पर आप इंटर प्रेस कर दीजिएगा। यहाँ पर आपको ventoy का लिंक मिलेगा और इस पर क्लिक करके आपको जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन कर लेनी है। यहाँ पर आप आएंगे तो देखिए एक डाउनलोड का यहाँ ऑप्शन दिख रहा है, इस डाउनलोड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको देखिए फर्स्ट में ही मिलेगा ventoy one point zero eight nine Windows dot zip file है, ठीक है। इसी लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा, क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल करके नीचे आइएगा, एक न्यू यहाँ पर window ओपन होता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए है ventoy one point zero eight nine Windows dot zip file, इस लिंक पर आपको क्लिक करना है और आपका जो सॉफ्टवेयर है वो डाउनलोड हो जाएगा। बहुत ही छोटा सॉफ्टवेयर है, लगभग ये आपको पंद्रह एम बी का सॉफ्टवेयर है, तुरंत ही डाउनलोड हो जाता है, ठीक है। चलिए अब इसको क्लोज कर दीजिए, अब इसका कोई यूज़ नहीं है। तो हम लोग यहाँ चलते हैं डाउनलोड वाले ऑप्शन पर और देखिए यहाँ पर हमारा जो है सॉफ्टवेयर डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो जिप फाइल था, इस पर अब आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ ओपन का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे आप ओपन पर क्लिक करेंगे, देखिए इसको एक्सट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए सेकंड में एक ऑप्शन है एक्सट्रैक्ट का, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ओके प्रेस कर देना है, ठीक है। अब आपका जो फाइल है, जिप फाइल है, वो एक्सट्रैक्ट हो जाएगा और एक न्यू आपका फोल्डर यहाँ पर रेडी होकर तैयार हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा समय नहीं लगता, ये कुछ ही मिनट में हो जाता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर हो गया, इसको आप यहाँ से क्लोज कर दीजिए। अब देखिए यहाँ पर जिप फाइल है और यहाँ पर हमारा ventoy नाम का एक फोल्डर बन चुका है, ठीक है। इस पर डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लीजिए और यहाँ पर देखिए एक आपको यहाँ इसका एप्लीकेशन मिलेगा ventoy टू डिस्क, इस पर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद थर्ड नंबर में ऑप्शन है रन एज एडमिनिस्ट्रेटर, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपसे एक परमिशन मांगेगा, इस पर आपको यस कर देना है। यस करने के बाद यहाँ पर देखिए सॉफ्टवेयर ओपन हो चुका है। चलिए इसको यहाँ से क्लोज कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पर जो आपको क्या करना है, मैंने पहले बताया कि आपको अपना pendrive यहाँ पर लगा के रखना है। तो जैसे जब आप pendrive लगाएंगे तो आपका ये pendrive ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लेगा, ठीक है। देखिए हमने थर्टी टू जी बी का सैंडिस्क का pendrive यहाँ लगाया हुआ तो यहाँ शो हो रहा है। अगर आपने दो तीन pendrive लगाया हुआ है तो सब यहाँ पर ड्रॉप डाउन मेनू में आपको शो होता रहेगा, ठीक है। तो आपको कौन सा bootable आपको यहाँ पर pendrive बनाना है, multi bootable pendrive बनाना है, उसको आप सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ pendrive हो गया। इसके बाद देखिए यहाँ नीचे में एक ऑप्शन है इंस्टॉल का, इस इंस्टॉल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए आपसे एक परमिशन मांगेगा, इस पर आपको यस करना है। यहाँ पर आपको बोल रहा है कि अगर आपने pendrive में किसी भी तरह का कोई डाटा रखा है तो वो लॉस हो जाएगा, तो आप इसको परमिशन देते हैं या नहीं, तो यहाँ पर आप यहाँ टाइप कर देंगे यस, ठीक है। जैसा लिखा है कैपिटल में वैसा ही आप टाइप करके और यहाँ पर ओके प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। एक बार फिर कंफर्मेशन मांगेगा, इस पर भी आपको यस कर देना है और एक बार फिर परमिशन मांगेगा, इस पर भी आपको यस कर देना है, ठीक है। अब जो आपका जो pendrive है वो फॉर्मेट होना स्टार्ट हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ समय वेट करना है और आपका pendrive है जो पूरी तरीके से फॉर्मेट हो जाएगा, ठीक है। फॉर्मेट होने के बाद देखिए आपके सामने कुछ इस तरह का आएगा, congratulation Ventoy has been successfully installed to device, ठीक है। तो ventoy आपका जो ये मल्टीपल है, जो bootable pendrive है वो रेडी है, इस पर आपको ओके कर देना है, ठीक है। अब इसको कुछ नहीं करना है, इस पर आप इसको क्लोज कर दीजिए। क्लोज करने के बाद फिर से My computer में जाइए और देखिए यहाँ पर जो हमारा pendrive है वो यहाँ पर bootable बन चुका है, ठीक है। इस पर आपको डबल क्लिक करना है, अभी यहाँ पर कुछ नहीं है। अब इस पर हमको जो iso image जो है, जो मैंने आपको बताया था कि iso file आपको चाहिए होगा ऑपरेटिंग सिस्टम का, उसको यहाँ पर सिर्फ कॉपी करके पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर मैं अभी window को थोड़ा छोटा कर देता हूँ, फिर से मैं My computer में जाता हूँ और यहाँ पर मैंने एक ड्राइव में अपना कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम का यहाँ पर रखा हुआ है। तो देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑपरेटिंग सिस्टम का एक फोल्डर है, इस पर डबल क्लिक करते हैं, ठीक है। अब देखिए सभी ऑपरेटिंग सिस्टम मैंने यहाँ पर रखा है, जैसे विंडो सेवन है, एट पॉइंट वन है, टेन है, ठीक है, thirty two bit, sixty four bit, Ubuntu का भी मैंने कुछ रखा हुआ है, विंडो अलेवन है। तो इस तरह आप iso file यहाँ पर डाउनलोड करके रख सकते हैं गूगल क्रोम से। अगर आपको iso file ऑपरेटिंग सिस्टम का डाउनलोड करना नहीं आता है तो एक बार आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं इस पर अलग से एक video बना दूंगा, ठीक है। तो इन सब फाइल को आपको यहाँ पर कर लेना है, कंट्रोल प्लस ए करना है।
राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए कॉपी है, कॉपी पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब इसके बाद आपको जो ventoy वाला है उस पर आपको चले जाना है, ठीक है। इस पर देखिए यहाँ पर जो ventoy वाला pendrive है और यहाँ पर राइट क्लिक करके यहाँ पर सिर्फ पेस्ट कर देना है, ठीक है। अब यहाँ पर जितना भी आपका iso image का जो फाइल है वो यहाँ पर कॉपी हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर कुछ समय आपको लगेगा, अभी मैं वीडियो को थोड़ा स्किप कर दूंगा। ऑलराइट दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर pendrive में जितना भी हमारा iso image था ऑपरेटिंग सिस्टम का वो सब यहाँ पर कॉपी पेस्ट हो चुका है, ठीक है। अब देखिए पूरी तरीके से bootable multiple bootable pen drive बनके रेडी है। अब अगर आप कोई और भी iso image को यहाँ पर कॉपी करना चाहते हैं तो उसका बस iso file आप रखिए, ठीक है, डाउनलोड करके रखिए। अब बस यहाँ पर कॉपी करके और यहाँ पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। अब आपको कुछ भी यहाँ पर फिर से पूरा प्रोसेस या कोई भी सॉफ्टवेयर डाउनलोड करने की ज़रूरत अब दोबारा नहीं पड़ेगी, ठीक है। बस सिर्फ कॉपी पेस्ट करते जाना है और आपका यहाँ पर सिर्फ pendrive में आपका थोड़ा जगह होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए देखिए यहाँ पर हमारा ये bootable pendrive देखिए यहाँ पर ventoy नाम से यह हमारा मल्टीपल bootable बन के तैयार है। अब इसको हम लोग यहाँ से इजेक्ट कर लेते हैं और मैं आपको यहाँ पर दूसरे computer में इसको ले जाके इंसर्ट करता हूँ pendrive को, ठीक है, और दिखाता हूँ कि कैसे ये हमारा इंस्टॉल होगा, कैसे हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम को इंस्टॉल करेंगे, ठीक है। तो चलिए सीधे चलते हैं दूसरे स्क्रीन पर।
तो चलिए दोस्तों, हमने यहाँ पर दूसरे computer में आ चुके हैं और ये रहा हमारा जो bootable pendrive जो अभी अभी हमने बनाया है। इसको हम लोग सीपीयू में यहाँ पर USB में लगा देंगे, ठीक है। USB में लगाने के बाद देखिए यहाँ पर जो ventoy नाम का है वो यहाँ पर आपको शो हो रहा होगा फाइल। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, computer को एक बार रीस्टार्ट कर लेंगे। तो रीस्टार्ट करने के लिए मैं यहाँ पर आ, क्योंकि हमारा अभी विंडो 8.1 है और इसमें मैं आपको विंडो 10 को इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। तो सेटिंग पर जाते हैं, यहाँ से पावर बटन पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर देखिए रीस्टार्ट है, इस पर क्लिक कर लेते हैं, ठीक है। अब आपको यहाँ पर कीबोर्ड से डिलीट बटन लगातार प्रेस करते रहना है। जिनको पता होगा कि इंस्टॉलेशन कैसे करते हैं उसके लिए आपको यहाँ पर बायोस को ओपन करना होता है, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, जो कि हमारे computer में जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पर सेटिंग करनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए डिलीट बटन प्रेस करते रहिएगा। यहाँ पर देखिए बायोस हमारा खुल के आ चुका है। हो सकता है कि आपका बायोस कुछ का जो इंटरफेस है वो अलग हो, ठीक है। अभी हमारा जो मदरबोर्ड पर डिपेंड करता है कि कैसा उसका फीचर होगा, लेकिन सबका जो फंक्शन है वो लगभग सेम ही रहता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर सेकंड नंबर में ऑप्शन है एडवांस बायोस फीचर, इस पर आपको क्लिक करना है और नीचे में थर्ड नंबर में आना है हार्ड डिस्क ड्राइव, इस पर आपको क्लिक करना है। तो क्लिक नहीं, इंटर प्रेस कीजिएगा, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर माउस काम नहीं करेगा। इसके बाद देख रहे हैं यहाँ पर सेकंड में सैंडिस्क का हमारा जो pendrive है वो शो हो रहा है और फर्स्ट में यहाँ पर हार्ड डिस्क शो हो रहा है। तो जो सैंडिस्क की सैंडिस्क की जो pendrive है इसको आपको फर्स्ट में करना है और हार्ड डिस्क वाली है उसको सेकंड में करना है, ठीक है। तो इसके लिए आप पहले सैंडिस्क वाले पर इस तरह आ जाइएगा, आप डाउन एरो करके और इस पर इंटर प्रेस कीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर अप एरो प्रेस कीजिएगा और यहाँ पर इंटर प्रेस कीजिएगा, ठीक है। अब देखिए सैंडिस्क की जो pendrive है फर्स्ट ड्राइव हो चुकी है और सेकंड ड्राइव आपका हार्ड डिस्क हो चुका है, ठीक है। इसके बाद अब आपको F10 press करना है और यहाँ पर आपको इंटर प्रेस करना है, ठीक है। देखिए इंटर प्रेस करते ही अब आपका यहाँ पर जो bootable होने का सिस्टम है, जो बूट करने का सिस्टम है वो चालू हो चुका है।
यहाँ पर आप देख सकते हैं जो ventoy का यहाँ पर हमने सॉफ्टवेयर यहाँ पर डाला हुआ है, boot, multiple bootable pen drive बनाया हुआ है, वो यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। अब यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर सारा ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर हम लोग को शो हो रहा है जो भी हमने यहाँ पर कॉपी किया था। अब यहाँ पर जो भी ऑपरेटिंग सिस्टम आप यहाँ पर इंस्टॉल करना चाहते हैं उसको आप सेलेक्ट कर लीजिए अप डाउन और एरो करके, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए हमारा जो है यहाँ पर आप देख सकते हैं विंडो टेन यहाँ पर है ऊपर में सबसे फर्स्ट में, ठीक है। Window ten pro ten to two forty करके है, ये थर्टी टू बिट का iso file है। तो इस पर हम हम लोग इसी को इंस्टॉल करेंगे। तो यहाँ पर हम लोग इंटर प्रेस कर देते हैं, ठीक है। जैसे आप इंटर प्रेस कीजिएगा देखिए यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। तो ये जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है बूट इन नॉर्मल मोड, इसी पर आपको रहने देना और यहाँ पर इंटर प्रेस कर देना है, ठीक है। अब देखिए हमारा जो ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल का जो प्रोसेसिंग है वो स्टार्ट हो चुका है, ठीक है। चलिए यहाँ पर हम लोग इंस्टॉल करके देखते हैं कि हमारा जो bootable multiple bootable pen drive हमने बनाया है वो ठीक से काम कर रहा है या नहीं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो इंटरफेस है वो खुल के आ चुका है। तो ये बहुत अच्छा दोस्तों काम कर रहा है हमारा मल्टीपल bootable pendrive. तो एक बार आप इस तरह का pendrive अपना जितना भी ऑपरेटिंग सिस्टम है सारे pendrive में आप रख लीजिए इकट्ठा करके। इसके बाद जो भी आपका जो सपोर्ट करता है computer, विंडो टेन हो, विंडो एट हो, सेवन हो, अलेवन हो, ठीक है, थर्टी टू बिट का हो, सिक्सटी फोर बिट का हो, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम हो या उबंटू हो, लिनक्स हो, कोई भी ऑपरेटिंग सिस्टम को आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो I hope दोस्तों आपको सारी बात अच्छी तरीके से समझ में आ गई होंगी। फिर भी अगर आपको कोई भी चीज़ समझने में प्रॉब्लम हुई होगी तो आप एक बार मुझे कमेंट जरूर कर दीजिएगा, मैं आपको उसका जवाब जरूर दूंगा। तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा computer नॉलेज में एक्सपर्ट बनने के लिए। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए thank you so much.